कक्षा दस, विषय गणित, प्रश्नावली एक, वैदिक गणित। ध्वजांक विधि से भाग, क्वेश्चन नंबर बारह की बात करेंगे हमें। ध्वजांक विधि से भाग करना है। हमारे पास में संख्या दे रखी है पैंतालीस बत्तीस में भाग देना है एक सौ बारह का, ठीक है। तो ध्वजांक विधि में क्या करना है, सबसे पहले आपको इस प्रकार तीन लाइन खींचनी है हर विधि, भाग विधि में, ठीक है। जब भी हमें भाग देना होगा इस प्रकार, ठीक है। अब क्या करना है, पूरी संख्या जो ये पूरी संख्या दे रखी है इसमें जो इकाई का अंक है, ये इकाई का अंक है, इसको हमें बाहर लिखना है यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद में इधर भागफल में देखना है, जो ये भाजक है इसमें क्या है, जो इकाई का अंक कितना है, दो, तो इकाई का अंक यहाँ रखना है। जो बाकी अंक बच गया, आगे वाला कितना बचा, ग्यारह, ठीक है। और इसमें क्या कौन, देखो दो तो यहाँ रख दिया इकाई का अंक, बाकी संख्या क्या बची, एक तो बची चार, पाँच और तीन, तीन संख्या बची, इनको हमने लिख दिया। तो जो ये ऊपर वाली संख्या होती है इसको बोलते हैं ध्वजांक, इसको तो बोलते हैं ध्वजांक, ठीक है। और जो ये नीचे वाली संख्या है इसको बोलते हैं मुख्यांक। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब क्या करना है, यहाँ पर लिखेंगे हम संकेत। संकेत सबसे पहले देखो इस जो संख्या है, देखो चार में ग्यारह का भाग जाता है क्या, चार में नहीं जाता, इसलिए हम ये पूरी संख्या लेंगे, कौन सी, पैंतालीस। तो यहाँ लिखेंगे पैंतालीस भाग किसका देंगे, ग्यारह का। अब देखो पैंतालीस में ग्यारह का भाग देंगे तो भागफल, भागफल कितना आएगा, ग्यारह का पढ़ा पढ़ेंगे तो चौवालीस, चार, भागफल चार और शेषफल हमारे पास में कितना बच जाएगा, एक। तो भागफल तो हमारे पास में चार है, शेषफल हमारे पास में एक है। जो जो भागफल चार आया उसको तो यहाँ लिखना है चार, और जो शेषफल एक बचा है इसको आगे वाली संख्या के पास में यहाँ लिखना है, ठीक है, ये नहीं। अब यहाँ लिखना है नंबर दो, यहाँ लिखना है नया भाज्य। नया भाज्य कितना हो जाएगा, तेरह, क्योंकि ये इसके साथ में मिल जाएगा। नया भाज्य कितना हो जाएगा, तेरह। और संशोधित भाज्य यहाँ लिखते हैं, नया भाज्य के बाद में लिखते हैं संशोधित भाज्य। संशोधित भाज्य कैसे ज्ञात करते हैं? नया भाज्य तेरह माइनस इन दोनों संख्याओं को गुणा, इस संख्या को जो यहाँ संख्या प्राप्त होती है उससे गुणा करने हैं, ठीक है। तो यहाँ कितना है? चार है, चार को दो से गुणा करेंगे तो हमारे पास में आ जाएगा तेरह माइनस आठ। तेरह में से आठ गया, हमारे पास में कितना बचेगा? तेरह में से आठ गया, हमारे पास में बचा पाँच। तो यहाँ क्या बच गया अब? पाँच बच गया, ठीक है। तो नंबर तीन, नंबर तीन अब क्या करना है, जो पाँच आए हैं उसमें दोबारा संशोधित भाज्य है उसमें पाँच, पाँच में क्या करना है? भाग देना है। किस संख्या का भाग देंगे? भाग इसी संख्या का ग्यारह का, पाँच में ग्यारह का भाग देंगे तो देखो भागफल कितना आएगा? भागफल ये देखो पाँच छोटा है, ये संख्या बड़ी है ना, तो भागफल किस पे जाएगा? जीरो पे जाएगा। भाग जीरो पे गया क्योंकि भाग टूटेगा तो जीरो पे गया, तो शेषफल हमारे पास में क्या बचेगा? शेषफल हमारे पास में क्या बचेगा? पाँच ही बचेगा। तो देखो जो भागफल जीरो है उसको तो यहाँ लिखना है, ठीक है, और जो शेषफल बच गया उसको यहाँ लिखना है। इस लाइन के बाद में आगे निकलने के बाद में भाग की प्रक्रिया बंद हो जाती है, भाग नहीं देना, ठीक है। तो नंबर चार, नया भाज्य कितना हो जाएगा? नया भाज्य हमारे पास में हो जाएगा बावन, और संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य हमारे पास हो जाएगा बावन माइनस कौन सी संख्या को हमें घटाना होता है, जो यहाँ संख्या प्राप्त हुई है जीरो और इस ध्वजांक वाली संख्या को दोनों की गुणा, तो जीरो इंटू दो तो बावन माइनस जीरो को दो से गुणा किया जीरो, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा बावन। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बावन क्योंकि ये शेषफल है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चालीस क्या आ गया भागफल, और ये बावन क्या आ गया शेषफल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह, इस संख्या में भाग देना है बयालीस का, ठीक है, ध्वजांक विधि से। तो वही अभी मैंने बताया था, लाइन खींचनी है इस प्रकार तीन, ठीक है। संख्या में इकाई का अंक कितना है? चार है, तो यहाँ चार लिख देना है, ठीक है। बाकी जो अंक बचे हैं, बाकी जो अंक बचे हैं उनको अंदर लिख देना है। यहाँ क्या बचा है? एक, और क्या है? दो, तीन, ये बचे हैं, इनको अंदर लिख दिया। अब यहाँ पर इकाई का अंक कितना है? दो है, इसको ऊपर लिख देंगे, ठीक है। नीचे क्या लिखेंगे? जो अंक बच गया, ये अंक क्या कहलाता है? ध्वजांक। अभी मैंने बताया था ध्वजांक, ठीक है, और ये अंक मुख्य अंक। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब वही बात, एक में तो भाग जाता नहीं, इसलिए दो संख्या एक साथ में लेंगे, संकेत। संकेत, ठीक है। संकेत में क्या करेंगे, नंबर एक संकेत में लिखेंगे कि संख्या का भाग देंगे बारह। अब बारह में किसका भाग देंगे, चार का, तो यहाँ लिखेंगे बारह भाग चार। देखो बारह में चार का भाग दिया, भागफल, भागफल कितना आएगा, तीन, तीन पे पूरा पूरा भाग जाएगा और शेषफल क्या बचेगा, शेषफल हमारे पास में बचेगा जीरो, ठीक है, शेषफल जीरो बच गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो भागफल आया उसको तो यहाँ लिखेंगे तीन को, ठीक है, और जो हमारे पास में शेषफल बचा है जीरो उसको यहाँ लिखेंगे आगे वाली संख्या, जहाँ ये दो थी उससे आगे वाली संख्या में, ठीक है। तो वही बात नंबर दो, नया भाज्य कितना हो जाएगा, नया, नया भाज्य, नया भाज्य, नया भाज्य कितना हो जाएगा, जीरो तीन। अब ज्ञात करना है संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य कैसे ज्ञात करते हैं, जीरो तीन माइनस इन दोनों संख्याओं के गुणा, तो तीन इंटू दो, तो हमारे पास आ जाएगा तीन माइनस छः। अब माइनस के छः में से तीन गया तो हमारे पास में क्या हो जाएगा, माइनस का तीन बचेगा, ठीक है, माइनस की संख्या बड़ी है, तो यहाँ पर जो संशोधित भाज्य है वो माइनस में नहीं आना चाहिए, ऋणात्मक संख्या नहीं आनी चाहिए। जब भी ऋणात्मक संख्या आए तो वहाँ पर हमें क्या करना है, प्रक्रिया को रद्द करना है। तो यहाँ लिखेंगे प्रक्रिया एक व दो को रद्द करने पर, ठीक है। तो प्रक्रिया एक व दो रद्द करने पर, इन प्रक्रियाओं को हमने एक व दो को रद्द करेंगे तो हमारे पास में दोबारा भाग देंगे, वही नंबर तीन, बारह में दोबारा भाग देंगे भागफल। अब की बार क्या करना है, भागफल एक कम करना है। देखो तीन लिया था तब क्या आ गया था, माइनस का आ गया था, इसलिए हम भागफल कितना लेंगे, दो लेंगे। तो बारह में चार का भाग देंगे, भागफल दो, तो हमारे पास में शेषफल कितना बचेगा, चार। तो हमारे पास में शेषफल आ गया चार। अब क्या करना है, प्रक्रिया रद्द होगी तो ये भी यहाँ पर तीन कैंसिल हो जाएगा, इसकी जगह भागफल कितना आएगा, दो, और शेषफल की जगह कितना आ जाएगा, कट होकर यहाँ क्या आ जाएगा, चार। अब हमारे पास में नया भाज्य है, नया भाज्य, नया भाज्य कितना हो जाएगा? तिरालीस। संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य तिरालीस माइनस संशोधित भाज्य में क्या करती हैं, इन दोनों संख्याओं के गुणा। तो संख्या हमारे पास में है दो इंटू दो, हमारे पास में चार हो गया, तो तिरालीस माइनस चार, तो हमारे पास में कौन सी संख्या आ जाएगी? उनचालीस, ठीक है, तो उनचालीस आ गई। अब फिर वही प्रक्रिया नंबर पाँच, पाँच में क्या करेंगे, उनचालीस में भाग देंगे, इस चार का मुख्यांक का भाग देते हैं चार, कितने पे जाएगा? भागफल चार नीम छत्तीस, तो नौ पर चल गया। हमारे पास में शेषफल कितना बचा? शेषफल हमारे पास में तीन, तो यहाँ पर तो आ जाएगा भागफल, ठीक है, और शेषफल कितना बच गया? तीन, तो तीन यहाँ लग जाएगा। तो अब हमारे पास में नंबर छः प्रक्रिया, नया भाज्य कितना है, इसके बाद में तो भाग नहीं देना, तो नया भाज्य, नया भाज्य हमारे पास में चौंतीस और संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य चौंतीस माइनस क्या करनी है, नौ और दो की गुणा, नौ और दो की गुणा करके हम माइनस कर देंगे, तो यहाँ लिखेंगे नौ इंटू दो, तो चौंतीस माइनस अठारह, चौंतीस में से अठारह घटाएंगे तो हमारे पास में बचेगा सोलह, तो यहाँ लिख देंगे सोलह। तो भागफल कितना, उनतीस, तो यहाँ लिख देंगे ये तो है भागफल, भागफल बराबर उनतीस और शेषफल बराबर हमारे पास में आ जाएगा सोलह। क्वेश्चन नंबर चौदह, संख्या देर के हमें भाग देना है सतासी का, तो वही तीन लाइन खींचनी है सबसे पहले, ठीक है, और उसके बाद में क्या करना है, जो इकाई का अंक है इसका उसको तो ऊपर लिखते हैं यहाँ, ठीक है, और जो बाद में अंक बच गया उसको यहाँ लिखना है, ठीक है। इसमें इकाई का अंक बाहर लिखना है, जो मैंने लिख दिया पाँच, ठीक है, और जो बाकी संख्या बच गई उसको अंदर लिखते हैं। बाकी संख्या क्या है, नौ है एक तो, आठ, सात और छः, ये हमने इसके अंदर लिख दी, ठीक है। तो इसको ऊपर वाले को तो क्या बोलते हैं, ध्वजांक, नीचे वाले को क्या बोलते हैं, मुख्यांक। अब यहाँ लिखेंगे संकेत, हमने यहाँ लिखने हैं संकेत, ठीक है। नंबर एक संकेत में क्या लिखेंगे, पहली संख्या क्या है हमारे पास में, नौ है, तो देखो नौ में क्या करना है, भाग देना है किसका, आठ का, तो यहाँ लिखेंगे नौ भाग आठ, नौ में आठ का भाग देंगे तो भागफल कितना आएगा, एक, और शेषफल भी हमारे पास में कितना आएगा? एक। तो भागफल एक, शेषफल एक। तो भागफल तो यहाँ लिख देंगे एक, शेषफल यहाँ लिख देंगे एक, ठीक है। अब नंबर दो बाद हमें क्या करना है? दोबारा लिखना है नया भाज्य, नया भाज्य, नया भाज्य कितना हो जाएगा? अठारह। संशोधित भाज्य अठारह माइनस इन दोनों के गुणा एक गुणा सात। अब देखो एक गुणा सात कितना? सात, ठीक है। तो अठारह में से सात गया तो हमारे पास में क्या बचा? ग्यारह। तो नंबर तीन प्रक्रिया ग्यारह, भाग किसका लगाना है? आठ का। भागफल कितना आएगा? आठ का भाग देंगे तो एक पर ही भाग जाएगा और शेषफल कितना बचेगा? शेषफल हमारे पास में बच जाएगा तीन, ठीक है। आठ और तीन ग्यारह, तो शेषफल हमारे पास में तीन बच गया। अब क्या करना है, जो भागफल आया उसको तो यहाँ लिखना है, शेषफल हमारे पास में तीन आया उसको यहाँ लिखना है सात के आगे, ठीक है। तो अब नया भाज्य कितना हो जाएगा? नया भाज्य सैंतीस संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य क्या होगा? सैंतीस माइनस एक इंटू सात। तो एक इंटू सात को करना है एक इंटू सात, एक इंटू सात कितना होता है? सात। तो सैंतीस में से सात गए, हमारे पास में बचेगा तीस। तो नंबर पाँच, तीस भाग ग्यारह। अब क्या करना है, तीस में ग्यारह का, तीस में आठ का भाग देना है, ग्यारह का नहीं, यहाँ आठ का, मैंने इसको पढ़ लिया। तो भागफल, अब आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे और तीस में भाग देंगे तो तीस कहाँ पर आता है ये हमें देखना है। तो आठ तीय चौबीस, तो यहाँ आ जाएगा भागफल तीन और शेषफल कितना बचेगा? छः। तो भागफल तो तीन यहाँ आ जाएगा, शेषफल बचा छः, उस शेषफल को यहाँ ऊपर लिख देंगे छः के आगे, ठीक है। तो वही नया भाज्य, नया भाज्य कितना हो जाएगा? छियासठ संशोधित भाज्य छियासठ माइनस, अब छियासठ में से क्या घटाएंगे? तीन इंटू सात, इन दोनों की हमें गुणा घटानी है, तो तीन इंटू सात, तो छियासठ माइनस इक्कीस, तो छियासठ में से हमें इक्कीस घटाना है, छः में से एक गया पाँच, छः में से दो गया चार, क्या बचा? पैंतालीस बचा। तो अब नंबर सात की प्रक्रिया में पैंतालीस में भाग किसका देना है? पैंतालीस भाग आठ, तो भागफल भागफल कितना आएगा? पैंतालीस में आठ देंगे तो पाँच, और शेषफल हमारे पास में बच जाएगा पाँच, क्योंकि आठ पाँच चालीस, ठीक है? शेषफल हमारे पास में है पाँच, तो भागफल तो पाँच यहाँ, शेषफल पाँच ऊपर। अब इस लाइन से आगे निकल गया अंक तो भाग तो देना नहीं, ठीक है? अब भाग की तो प्रक्रिया बंद हो गई, तो नया भाज्य, अब नया भाज्य कितना हो जाएगा? पचपन, और संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य क्या होगा? पचपन माइनस पाँच इंटू सात, क्योंकि यहाँ पाँच है और यहाँ सात है, दोनों की गुणा घटानी है, तो पचपन माइनस पैंतीस, पाँच में से पाँच गया जीरो, पाँच में से तीन गया दो, क्या बचा हमारे पास में? बीस, तो यहाँ लिख देंगे बीस, ठीक है। तो ये तो क्या हो गया? भागफल, भागफल ग्यारह सौ पैंतीस, शेषफल बीस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हमारे पास में संख्या दे रखी है और हमें भाग देना है आठ सौ उन्यासी का, ठीक है। तो वही प्रक्रिया सेम इस प्रकार लाइनिंग खींचनी है, ठीक है। इस संख्या में से जो हमारे पास में संख्या, इसके इकाई को अंक को यहाँ लिखते हैं ऊपर, जो बाकी अंक बच गया उनको यहाँ नीचे। पूरी संख्या में से इकाई को अंक को बाहर लिखना है, बाकी संख्या को क्या लिखना है अंदर। तो हमारे पास में क्या बचा? दो एक जीरो एक पाँच और तीन, ये हमारे पास में संख्या बची है, ठीक है। इनको हमें अंदर लिखना है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यानपूर्वक समझना, ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है। तो यहाँ पर हमारे पास में क्या लिखना है, ये तो हो गया ध्वजांक, ये हो गया मुख्यांक। तो वही प्रक्रिया नंबर एक प्रक्रिया संकेत में लिखेंगे। दो सौ दस है तो देखो सत्यासी है यहाँ पर, तो पूरी संख्या लेनी पड़ेगी। दो सौ दस भाग दो सौ दस में किसका भाग देंगे? सत्यासी का। दो सौ दस भाग सत्यासी, तो हमारे पास में आ जाएगा भागफल। दो सौ सत्यासी में भाग देंगे, दो पर भाग देंगे तो हमारे पास में शेषफल, सत्यासी को दो का भाग दिया तो शेषफल हमारे पास में बचा छत्तीस। ये भाग का आपका खुद का काम है, ये आपको करना पड़ेगा, ठीक है। करके देख लेना, होमवर्क है एक तरीके से, साथ में आपको ये क्वेश्चन आने लग जाएंगे। तो उसके बाद में देखो भागफल हमारे पास में दो आ गया, हमने यहाँ लिखा, शेषफल कितना आया छत्तीस। तो जो छत्तीस है यहाँ तक हमने संख्या ली तो यहाँ लिखा जाएगा छत्तीस, इस एक से पहले छोटा सा छत्तीस, ठीक है। तो नया भाज्य देखो, नया भाज्य, नया भाज्य हमारे पास में क्या हो जाएगा तीन सौ इकसठ नया भाज्य, और संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य लिखेंगे तीन सौ इकसठ माइनस दो इंटू नौ, दो इंटू नौ तो दो इंटू नौ तो तीन सौ इकसठ माइनस अठारह। तीन सौ इकसठ में से हमें अठारह घटाना है तो हमारे पास में आएगा तीन सौ तिरालीस। प्रक्रिया नंबर दो, अब तीन सौ तिरालीस में भाग देना है हमें सत्यासी का तो भागफल तो भागफल हमारे पास में आ जाएगा तीन। भाग जाएगा तीन पर तो हमारे पास में शेषफल बचेगा बयासी। तो जो भागफल तीन आया है, इस भागफल को तो यहाँ लिखना है, और जो शेषफल बयासी है, यहाँ एक ले लिया था ना, इस पाँच से पहले लिखना है तो यहाँ हो जाएगा बयासी, ठीक है। तो अब नया भाज्य नया भाज्य तो नया भाज्य ये पाँच इनके साथ में मिलेगा तो बन जाएगा आठ सौ पच्चीस, और संशोधित भाज्य संशोधित भाज्य क्या हो जाएगा? आठ सौ पच्चीस माइनस इन दोनों के गुणा नौ और तीन की गुणा, तो यहाँ लिख देंगे तीन इंटू नौ, तो हमारे पास में जाएगा आठ सौ पच्चीस माइनस सत्ताईस, तो आठ सौ पच्चीस में से सत्ताईस घटाएंगे तो सात सौ अट्ठानवे बचेगा, ठीक है। तो सात सौ अट्ठानवे बचा। अब क्वेश्चन, अब प्रक्रिया तीन क्या करना है, सात सौ अट्ठानवे लेना है और सात सौ अट्ठानवे में हमें भाग देना है सत्यासी का, वही भागफल सत्यासी में भाग दिया, भाग जाएगा सत्यासी का नौ पर, तो हमारे पास में शेषफल बचेगा पंद्रह, तो शेषफल पंद्रह बचेगा। तो नया भाज्य भागफल नौ है, इसको तो यहाँ लिखना है, और शेषफल कितना बचा है पंद्रह, पंद्रह को यहाँ पाँच तो हो गया था, इस तीन से पहले लिखना है यहाँ पंद्रह, तो नया भाज्य कितना हो जाएगा एक सौ तिरपन। संशोधित भाज्य, संशोधित भाज्य तो एक सौ तिरपन माइनस तिरपन में क्या करना है नौ इंटू नौ, इन दोनों के गुणा को घटाना है, तो नौ इंटू नौ तो एक सौ तिरपन माइनस इक्यासी घटाएंगे तो हमारे पास में बचेगा बहत्तर, ठीक है। तो प्रक्रिया नंबर चार, अब क्या करेंगे बहत्तर, देखो बहत्तर में किसका भाग लगाना है सत्यासी का, तो अब देखो ये संख्या छोटी आ गई, ये संख्या बड़ी है, तो भाग टूटेगा, इसलिए भाग किस पे जाएगा जीरो पर, छोटी है तो भागफल जीरो और शेषफल शेषफल हमारे पास में सेम संख्या आ जाएगी बहत्तर, ठीक है। तो भागफल तो आ गया जीरो, शेषफल आ गया बहत्तर, ठीक है। अब इससे पार निकलने के बाद में मैंने बताया था कि भाग नहीं देना है, तो भाग नहीं देना, तो नया भाज्य सात सौ बाईस, संशोधित भाज्य कितना आ जाएगा? सात सौ बाईस माइनस नौ इंटू जीरो, जीरो इंटू नौ, तो सात सौ बाईस में से जीरो गया सात सौ बाईस, तो सात सौ बाईस क्या हो जाएगा शेषफल। तो ये तो हो गया भागफल और ये वाली संख्या शेषफल। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।